hello guys, कैसे हो आप सभी। गाइस, अगर आपके पास रेडमी का 12 5G device है या फिर पोको का M6 Pro 5G device है तो इन दोनों डिवाइसेस के अंदर मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आप Custom ROM को कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। गाइस, मैं आपको बता दूं कि इन दोनों डिवाइसेस का जो कोड नेम है वो स्काई है, तो दोनों के अंदर आप सेम प्रकार की Custom ROM को इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको हमारी वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर जाना है। मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर एक Telegram Group का लिंक दे दूंगा। ये सिंपली एक Telegram चैनल है जो कि Redmi 12 5G और Poco M6 Pro 5G दोनों डिवाइसेस के लिए है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारी Custom रोम्स देखने के लिए मिल जाएगी। जैसे कि सबसे पहले देखिए मैट्रिक्स की Custom ROM है जो कि एंड्रॉयड 14 के लिए है। उसके बाद में एओस्पा की Custom ROM है जो कि एंड्रॉयड 14 के लिए है। उसके बाद में आपको प्रोजेक्ट ब्लेज की Custom ROM भी देखने के लिए मिल जाएगी। इसी के अलावा अगर हम और बात करें तो आपको इवोल्यूशन एक्स की Custom ROM भी देखने के लिए मिल जाएगी। ये अपना जो चीरिस ओएस है उसकी Custom ROM भी देखने के लिए मिल जाएगी। और अगर मैं आपको पिक्सल एक्सपीरियंस दिखाऊं, क्योंकि ये वाली Custom ROM काफ़ी ज़्यादा फेमस है, तो जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो आपको पिक्सल एक्सपीरियंस की Custom ROM भी देखने के लिए मिल जाएगी। तो गाइस, आपको जिस किसी Custom ROM को आपके डिवाइस में इंस्टॉल करना हो, Redmi 12 5G या फिर Poco M6 Pro 5G, इन दोनों डिवाइसेस के लिए सेम Custom ROM आती है। तो आपको जो भी फाइल डाउनलोड करनी हो आपको यहाँ पे लिंक्स वगैरह सबके देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो डाउनलोड, इसके आगे लिंक है। अगर आप आपको दूसरी Custom ROM दिखाऊं तो ये देखो, ये स्टॉक एंड्रॉयड की Custom ROM है, तो ये देखो यहाँ पर भी रिकवरी नाम से Custom ROM यहाँ पे दी हुई है। अगर मैं आपको और दिखाऊं तो ये ब्लिस रोम का आप देखिए, यहाँ पर भी इसका डाउनलोड लिंक देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइस, आपको जो भी Custom ROM अच्छी लगे आपको उसे डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में गाइस, आपके डिवाइस में कोई भी एक Custom recovery install होनी चाहिए, जैसे कि twrp की Custom recovery या फिर ऑरेंज फॉक्स की Custom recovery. अगर आपको नहीं पता कि कैसे इंस्टॉल करते हैं तो इस वीडियो का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप जाके देख लीजिए। अब गाइस, मैं आपको बता दूं कि इस टाइम पे मेरे पास ना तो रेडमी का 12 5G device है और ना ही पोको का M6 Pro 5G device है, लेकिन मैंने काफ़ी सारे डिवाइसेस के अंदर Custom ROM install कर रखी है। जैसे कि मेरा जो रेडमी का नोट 11 है उसके अंदर भी Custom ROM install है, जो रेडमी का K20 Pro device है इसके अंदर भी Custom ROM install कर रखी है, और जो रेडमी का नोट 7 डिवाइस है इसके अंदर भी मैंने Custom ROM install कर रखी है। क्योंकि आप सभी के काफ़ी ज़्यादा कॉमेंट आए थे कि आपको रेडमी के 12 5G के अंदर जानना है कि कैसे Custom ROM को इंस्टॉल करें, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। लेकिन मेरे पास डिवाइस नहीं है, लेकिन मेरा जो Group है उसके अंदर काफ़ी सारे बंदों के पास ये सेम डिवाइस है, इसलिए मैंने फुल नॉलेज ले ली कि कैसे Custom ROM को इस डिवाइस के अंदर इंस्टॉल करना है। तो गाइस, आप हमारी इस वीडियो को सेफली फॉलो कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आपका जो डिवाइस है उसके अंदर सबसे पहले आपको उसे ऑफ करना है। तो जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो, मैं अपने डिवाइस को पावर ऑफ कर देता हूँ।
जैसे ही गाइस आपका डिवाइस पावर ऑफ हो जाए, आपको पावर और वॉल्यूम अप दोनों बटन को एक साथ में दबाना है। जैसे ही आपका डिवाइस थोड़ा वाइब्रेट करे तो आपको पावर को बटन को छोड़ देना है और वॉल्यूम के बटन को दबा के रखना है, जिससे गाइस आपका जो डिवाइस है वो आपकी रिकवरी के अंदर बूट होना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे अभी देख पाओगे। जैसे ही गाइस आपके डिवाइस में आपकी custom recovery ओपन हो जाए तो सबसे पहले आप अपने डिवाइस में अगर इंटरनल स्टोरेज को यूज़ नहीं कर रहे तो आपको आपके डिवाइस में जो पेन ड्राइव या फिर एसडी कार्ड है उसको सिंपली कनेक्ट कर लेना है। तो गाइस जैसे ही आप अपने डिवाइस में एसडी कार्ड या फिर पेन ड्राइव को कनेक्ट करोगे तो आपको उसकी फाइल्स यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको जो मेन्यू होता है उसके अंदर जाना है, वहाँ पर आपको एक माउंट नाम से ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। और अगर आप अपने डिवाइस में एसडी कार्ड को यूज़ कर रहे हो तो आपको माइक्रो एसडी कार्ड के ऊपर टिक कर देना है। अगर आप यूएसबी पेन ड्राइव को यूज़ कर रहे हो तो आपको उसके ऊपर टिक कर देना है, जैसे कि मैंने कर रखा है। उसके बाद में गाइस आपको एक बार ट्राई करना है, आप देखोगे कि आपको आपके डिवाइस में जो एक्सटर्नल स्टोरेज है वो देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, आपने आपके रेडमी के 12 5G या फिर Poco M6 Pro के लिए जो भी custom rom डाउनलोड की है, मैंने जो Group दिया है उससे, तो आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उसको स्वाइप टू इंस्टॉल कर देना है। अब गाइस आपके डिवाइस में जो रोम है वो इंस्टॉल होने में लगभग पाँच मिनट लगाएगी, तो उस टाइम पे आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपका जो डिवाइस है वो 40% से ज़्यादा चार्ज होना चाहिए। गाइस अगर इस प्रोसेस के बीच में आपका डिवाइस डिस्चार्ज होता है तो आपका डिवाइस ख़राब हो सकता है। सेकंड बात का आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको जो कट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, आपको इसके ऊपर बिल्कुल भी क्लिक नहीं करना, वरना आपका डिवाइस खराब हो सकता है, यह प्रोसेस बीच में रुक जाएगी। इसी के साथ में गाइस अगर आप पेन ड्राइव को यूज़ कर रहे हो तो इस पेन ड्राइव को आपको हिलाना वगैरह नहीं है, वरना ये फाइल इंस्टॉल होनी रुक जाएगी और आपका डिवाइस खराब हो जाएगा। इसी के साथ में गाइस फोर्थ बात आती है कि आपको पावर और वॉल्यूम बटन को भी ज़्यादा छेड़ना नहीं है, यानी कि आपका जो डिवाइस है उसे आपको एक सेफली जगह पे रख देना है। जैसे ही गाइस मेरे डिवाइस में ये वाली custom rom सक्सेसफुली इंस्टॉल हो जाती है, मैं आपको आगे बता दूंगा कि अब आपको आगे क्या कुछ करना होगा। अगर गाइस आप वेट कर रहे हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। जैसे कि गाइस आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हो लगभग पाँच मिनट के आसपास टाइम लगा और हमारे डिवाइस में जो custom rom है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। अब गाइस अगर आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है 99.9% तो आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी, पर अगर आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाती है तो आपको इस Telegram Group का लिंक मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप यहाँ पर आके हमसे बात कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हम दे देंगे। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर नीचे का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है वाइप कैचेस, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और आपके डिवाइस में जो कैचे वगैरह बना होगा थोड़ा बहुत रोम फ्लैश के टाइम पे वो सिंपली डिलीट हो जाएगा। उसके बाद में गाइस आपको वाइप के ऑप्शन के ऊपर जाना है, ऊपर आपको फॉर्मेट डाटा का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आपको यहाँ पर सिंपली यस करना है और आपके डिवाइस का जितना भी डाटा था वो सारा फॉर्मेट कर देना है।
अब गाइस आप इस बात का ध्यान रखना कि अगर आप इस प्रोसेस को नहीं करते तो आपका डिवाइस बूट नहीं होगा, आपको आपके डिवाइस को एक बार फॉर्मेट डाटा जरूर करना है। उसके बाद में गाइस आपको सिंपली आपके डिवाइस को रिबूट टू सिस्टम कर देना है। अब गाइस इस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद अगर आपके पास रेडमी का 12 5G device है या फिर पोको का M6 Pro 5G device है जिसका कोड नेम स्काई है, उसके अंदर आप किसी भी custom rom को इंस्टॉल कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो गाइस जैसे कि आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, मेरे डिवाइस में भी custom rom सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है और बूट एनिमेशन भी देखने के लिए मिल चुकी है। थोड़े टाइम के अंदर मेरा जो डिवाइस है उसके अंदर ये वाली custom rom सक्सेसफुली इंस्टॉल भी हो जाएगी। तो गाइस अगर आपको इस प्रकार की वीडियोस अच्छी लगती है कि बिना डिवाइस के मैं आपको गाइड दूं कि कैसे रोम को फ्लैश करते हैं, और अगर आपको आपके पास कोई डिवाइस है जिसके ऊपर ये वाली रोम फ्लैश गाइड चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अगर ज़्यादा कमेंट आप किसी डिवाइस के ऊपर करोगे तो उसके अंदर रोम फ्लैशिंग की गाइड मैं ले आऊँगा सीख कर कि कैसे रोम को फ्लैश करना है। अब गाइस अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे मोटिवेशन के लिए कमेंट जरूर कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि मुझे आपके लिए ऐसी वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती रहे। तो गाइस चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।